Hello everyone, Kanoje sir here and welcome to you on Student Point Academy. Students, today's in this video we are going to start problem set 33, chapter number 8, multiplication and factor, class 5th maths. और इस वीडियो में बच्चों हम करने वाले हैं टेस्ट फॉर डिविजिबिलिटी के बारे में पढ़ने वाले। So this is a very important chapter for you और इम्पोर्टेंट टॉपिक फॉर you, क्योंकि इसमें हमें नंबर्स की डिविजिबिलिटी पता होने वाली है। नंबर्स की डिविजिबिलिटी का मतलब होता है कि कौन सा नंबर किस नंबर से डिवाइड होगा, ये हम नंबर को देख के ही बता सकते हैं। उसे कहते हैं डिविजिबिलिटी टेस्ट को जानना, और ये आपके लिए बहुत ज़रूरी है स्टूडेंट्स, और वही हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं। सो स्टूडेंट्स, आपके लिए खुशखबरी है, मेरा एप्लीकेशन प्ले स्टोर पर आ गया है। सेम इसी नाम से, स्टूडेंट point academy के नाम से आप उसे सर्च करके डाउनलोड कर सकते हैं और वहां से भी स्टडी कर सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो बच्चों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या फिर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया और अगर आप चाहते हैं कि इस चैनल पे आपको सारे कंटेंट मिलते रहे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। ओके, सो देखिए स्टूडेंट्स, लास्ट जो वीडियो था उसमें हमने पढ़ा था प्रैक्टिस सेट 32। आज हम प्रैक्टिस सेट 33 पढ़ने वाले, पर 33 के पहले हमें पढ़ना है test for divisibility, divisibility test. Okay, तो टेस्ट फॉर डिविजिबिलिटी में हम यहाँ पर पढ़ने वाले हैं 2 का डिविजिबिलिटी, 5 का डिविजिबिलिटी और 10 का डिविजिबिलिटी। देखो सभी नंबर का डिविजिबिलिटी होता है स्टूडेंट्स, 2 का भी होता है, 3 का भी होता है, 4 का भी होता है, 5, 6, 7, 8, 9, 10 सभी का होता है। पर फिलहाल इस प्रैक्टिस सेट में आपको 3 ही नंबर की डिविजिबिलिटी बताई गई है, 2, 5 एंड 10। इसके बाद की डिविजिबिलिटी आगे आने वाले चैप्टर में और आगे आने वाली क्लासेस में आपको बताई जाएगी। Okay, so let's start divisibility for divisibility by 2. Okay, test for divisibility by 2. So there is 0, 2, 4, 6, 8 in the unit place. The number is multiple of 2 or it is exactly divisible of 2. देखो अगर हम 2 का टेबल देखें तो 2 का टेबल क्या होता है, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20। अब यहां पर अगर आप ऑब्जर्व करें तो हर एक नंबर के यूनिट प्लेस में आपको 2, 4, 6, 8 और 0 मिलेगा। देखिए 0, 2, 4, 6, 8, तो जिसमें, जिसके यूनिट प्लेस में चाहे वो सिंगल नंबर हो 2, 4, 6, 8 तो भी ये 2 से डिवाइड होगा, या फिर जिसके यूनिट प्लेस में 0, 2, 4, 6, 8 आता है वो सारे नंबर 2 से डिवाइड पूरी तरह से हो जाएंगे। कोई भी नंबर हो सकता है, जैसे 2, 3, 5, 6, 7, तो यहाँ पर 7 है यूनिट प्लेस में तो ये पूरा नंबर 2 से डिवाइड नहीं होगा। पर अगर मैं यहाँ पर 0 लगाऊं या 2 लगाऊं या 4 लगाऊं या 8 लगाऊं या 6 लगाऊं तो ये नंबर 2 से डिवाइड होगा ही होगा। Understand student?
I hope that आपको टू का डिविजिबिलिटी समझ में आ गया होगा। फाइव का डिविजिबिलिटी सबसे इजी है बच्चों, जिसके यूनिट प्लेस में फाइव या जीरो हो वो नंबर फाइव से डिवाइड हो जाएगा। जैसे फाइव का टेबल देखिए, five, ten, fifteen, twenty, twenty five, thirty, thirty five and so on, ऐसे चलता रहेगा। फिफ्टी के बाद fifty five, sixty, sixty five, seventy, seventy five, eighty, मतलब देखो five zero five zero five zero five. Unit place में क्या है, या तो जीरो होगा या फाइव होगा। तो जो भी नंबर के यूनिट प्लेस में जीरो या फाइव होता है वो फाइव से डिवाइड होता है वो नंबर। तो हमें सोचने की जरूरत ही नहीं है। जैसे मान लो आपके सामने कितना भी बड़ा नंबर हो, टू थ्री सिक्स जीरो, तो इसके यूनिट प्लेस में जीरो है तो हमें समझ जाना है कि भैया जीरो है तो ये टू से भी डिवाइड होगा या फाइव से भी डिवाइड होगा, बस। ओके। और अगर सिर्फ फाइव होता तो ये सिर्फ फाइव से ही डिवाइड होता और बाकी नंबर से नहीं। I hope that आपको फाइव का डिविजिबिलिटी समझ में आ गया होगा। अब टेन का डिविजिबिलिटी वो सबसे इजी, जिसके यूनिट प्लेस में जीरो है वही नंबर टेन से डिवाइड, वही नंबर टेन से डिवाइड हो पाएगा। जैसे कि टेन, ट्वेंटी, थर्टी, फोर्टी, सिक्सटी, आप देखोगे ये सब क्या है, टेन के मल्टीपल्स है या टेन के डिविजिबल है। ओके, तो देखो टेन का टेबल भी अगर हम देखें तो हर एक नंबर ऐसा दिखेगा हमें जिसके लास्ट में जीरो हो। तो कितना भी बड़ा आप नंबर लिखो जिसके यूनिट प्लेस में जीरो होगा वो नंबर टेन से डिवाइड हो जाएगा। समझ में आया? तो ये थे सिंपल से डिविजिबिलिटी टेस्ट, सबसे सिंपल डिविजिबिलिटी टेस्ट है ये तीनों। ओके, टू के लिए हमें क्या रखना है, जिसके यूनिट प्लेस पे इवन नंबर आते हो, two zero two four six eight ये इवन नंबर है, वो टू से डिवाइड होगा। मतलब दुनिया का हर इवन नंबर टू से डिवाइड होगा। ओके, फाइव का नंबर, फाइव के लिए फाइव और जीरो और टेन के लिए ओनली जीरो, बस इतना ही है। अब आगे बढ़ते हैं प्रॉब्लम सेट थर्टी थ्री पर। यहां से प्रॉब्लम सेट हम शुरू करते हैं जो कि बहुत ईजी है बच्चों। पूछा है write five digit, write five digit, sorry write five three digit number that are multiple of two. तीन डिजिट वाले ऐसे कोई भी पांच नंबर लिखो जो टू से डिवाइड होते हो, कुछ भी हो सकते हैं। आप हंड्रेड लिख लो, आप वन हंड्रेड टेन लिख लो, टू हंड्रेड लिख लो, ओके, फाइव हंड्रेड सिक्सटी लिख लो, टू सिक्स टू लिख लो। देखो ये पांच नंबर हो गए। वैसे बहुत सारे थ्री डिजिट वाले कोई भी नंबर, हमने सारे जीरो जीरो वाले ही लिख लिए। चलो हम थोड़ा अलग लिखते हैं। तो एक काम करते हैं, एक हमने लिखा hundred, one hundred two, one hundred four, one hundred six, वन हंड्रेड, अच्छा वन वन एट वो भी चलेगा, ठीक है। तो देखो zero two four six eight सभी वाले सभी टाइप के हमने लिख लिए। तो ये पाँच नंबर है थ्री डिजिट। आपको कोई भी तीन डिजिट वाले, कोई भी हंड्रेड से लेकर नाइन हंड्रेड नाइनटी नाइन तक बहुत सारे थ्री डिजिट वाले नंबर आते हैं। कोई भी थ्री डिजिट वाले नंबर आप उठा लीजिए, पर ऐसे ही नंबर लिखने जो टू से डिवाइड हो। Write five three digit number that are multiple of five. पाँच से डिवाइड होने वाले थ्री डिजिट नंबर बताओ जो फाइव से डिवाइड होते हैं। थ्री डिजिट नंबर तो फाइव से डिवाइड होने के लिए कंडीशन क्या है? जीरो चाहिए या फाइव चाहिए। तो कोई नंबर, कोई भी नंबर लिख लिए, तीन नंबर तीन डिजिट वाला, जिसके यूनिट प्लेस में या तो फाइव हो या जीरो हो। ओके, जैसे मैंने लिख लिया यहाँ पे one zero five, one one zero, one one five, okay, two twenty, three hundred, कुछ भी चलेगा। Okay, write five three digit number that are multiple of ten. Ten के मल्टीपल वाले, टेन के मल्टीपल्स वाले, मतलब टेन के पहाड़े में जो आते हैं। ओके, ये सब वही है, मल्टीपल मतलब पहाड़े में आने वाले, दस के पहाड़े में आने वाले तीन डिजिट वाले कोई भी नंबर लिखो, कुछ भी, हंड्रेड भी होगा, टू हंड्रेड भी होगा, थ्री हंड्रेड भी होगा, फाइव हंड्रेड भी होगा, सिक्स हंड्रेड भी होगा, इसके बीच के भी काफी सारे नंबर्स हो सकते हैं। ओके, उसके बाद क्वेश्चन टू देखिए, write five number that are multiple of two as well as three. ऐसे नंबर बताइए, ऐसे पाँच नंबर लिखिए। ओके, यहाँ पर डिजिट वगैरह नहीं पूछा है कि इतने डिजिट वाला ही होना, यहाँ पे बस पूछा है कि ऐसे नंबर बताइए जो थ्री से भी डिवाइड होते हैं और टू से भी डिवाइड होते हैं। ऐसे पाँच नंबर हमें लिखने हैं। तो देखो थ्री के टेबल में सिक्स आता है, सिक्स, थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री फोर जा ट्वेल्व, एटीन, ठीक है, ट्वेंटी फोर, थर्टी। अब ये देखो क्या लिखा हमने, मैंने थ्री के टेबल के ही नंबर उठाए हैं पर सारे इवन नंबर उठा लिए। क्यों? क्योंकि मुझे पता है इवन नंबर सारे टू से डिवाइड होंगे, तो ये तो थ्री से डिवाइड हो गए ही, साथ में ये इवन होने के कारण ये सारे नंबर टू से भी डिवाइड हो गए। ये होगा इसका आंसर। ओके, लिखने का तरीका यही है, क्वेश्चन आप लिखेंगे और सीधा लिखेंगे आंसर और डायरेक्ट ये ऐसा लिख लेंगे six, twelve, eighteen, twenty four, thirty, बस। ओके, मे बी मेरा राइटिंग टैबलेट में लिखना थोड़ा सा मुश्किल होता है तो कभी-कभी राइटिंग अच्छी नहीं बन पाती, sorry for that. Okay, but आपको सोल्यूशन ओके मिलेगा। ओके, अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number three, and question number three says that a ribbon is three metre long.
A ribbon is 3 metre long, okay, can we cut it into 50 centimetre piece and have nothing left over? Write the reason why और नॉट। देखो यहाँ बोला जा रहा है कि एक रिबन है और वो रिबन जो है वो 3 मीटर लंबी है। अगर वो 3 मीटर लंबी है तो क्या हम उसे 50 सेंटीमीटर के टुकड़ों में काट सकते हैं? देखिए मीटर बड़ा होता है बच्चों, सेंटीमीटर छोटा होता है। 3 मीटर मतलब 300 सेंटीमीटर होते हैं। ओके, इस बात को ध्यान में रखिएगा। 1 metre, 1 metre is equals to 100 centimetre होता है। तो 3 मीटर मतलब होगा 300 सेंटीमीटर, यह आपने पिछली क्लासेस में जरूर पढ़ा है। ओके, तो बताइए कि क्या हम 3 मीटर को 50 सेंटीमीटर के टुकड़ों में बांट सकते हैं? तो कितने टुकड़े बनेंगे और कितना बचेगा वो हमें यहां पर लिखना है। तो बहुत सिंपल सी बात है, तो लिखेंगे सॉल्यूशन। देखो 3 metre is equals to 300 centimetre, ये होता है student. Okay, 3 metre is equal to 300 centimetre. So हम लिखेंगे we can cut it into 50 centimetre pieces. हम इसे आसानी से 50 सेंटीमीटर के पीसेस में कट कर सकते हैं। क्यों? Because वो इसलिए क्योंकि, देयरफॉर नहीं, सिंस, ओके, क्योंकि का साइन लगेगा, because 300 is exactly divisible by 50। 300 जो है 50 से पूरी तरह से डिवाइड होता है। तो अगर हम 300 को 50 से डिवाइड कर दे तो आंसर क्या आएगा? ये 6 टाइम कैंसिल होता है, 5, ओके, 5 6 या 30, या फिर अगर हम ऐसा ना रखते हुए ऐसा दिखाए आपको, सॉरी, 300 को अगर हम 50 से डिवाइड करें तो 0 से 0 कैंसिल, 5 से 36 टाइम कैंसिल होता है, तो हमें आंसर मिल जाता है यहाँ पर 6। Okay, so we will get 6 pieces, okay, and Nothing is left over. हमें यहाँ पर छह टुकड़े मिल जाएँगे और कुछ भी बचा हुआ नहीं रहेगा, मतलब ये पूरी तरह से डिवाइड हो जाएगा। मतलब हमने अगर 300 सेंटीमीटर का अगर एक रिबन लिया है तो उसे छह टुकड़ों में डिवाइड किया जा सकता है। One two three four five six, और ये हर टुकड़ा जो होगा वो 50 50 50 50 50 50 सेंटीमीटर का होगा। ये पूरी तरह से डिवाइड हो जाएगा। I hope that question number three आपको अच्छे से क्लियर हो चुका होगा। सेम इसी तरह का क्वेश्चन नंबर फोर है, आइए वो करते हैं। Now question number four, a ribbon is three metre long. एक रिबन है यहाँ पर तीन मीटर लॉन्ग है, पहले भी तीन मीटर लॉन्ग थी, अभी भी इस वाले क्वेश्चन में भी तीन मीटर लॉन्ग है। बस यहाँ बोल रहा है कि I needed eight piece of ribbon each forty centimetre long. अब यहाँ पर जो क्वेश्चन है वो कह रहा है कि मुझे आठ टुकड़े चाहिए, मुझे रिबन के कितने टुकड़े चाहिए, आठ टुकड़े चाहिए और हर एक टुकड़ा चालीस सेंटीमीटर का होना चाहिए। फिर वहाँ पे पूछा जा रहा है how many centimetre shorter is the ribbon that the length I needed. तो वो कहता है कि मुझे जितने, मुझे जितने टुकड़ों की जरूरत है, मुझे जितने टुकड़ों की जरूरत है, जैसे उसे आठ टुकड़ों की जरूरत है, तो क्या उसे पूरी तरह से आठ टुकड़े मिल पाएँगे रिबन के? और अगर मिल पाए तो क्या कुछ बचेगा, और अगर नहीं मिल पाए तो कितना कम जाएगा, एक्स्ट्रा कितना बच जाएगा या कम कितना जाएगा। तो यहाँ पर पूछ रहा है कि कम कितना जाएगा, अगर कम जाता है तो कितना कम जाएगा, वो यहाँ पर पूछ रहा है। तो बहुत सिंपल है स्टूडेंट्स, आइए इसे सॉल्व करते हैं। हमें पता है three metre is equals to three hundred centimetre, okay. पर कितने की जरूरत है, कितने टुकड़ों की जरूरत है? I need eight piece of ribbon, okay. लिखेंगे I need eight piece of ribbon each forty centimetre. अब देखिए कितने टुकड़े चाहिए भाई, आठ टुकड़े चाहिए, forty centimetre each, forty centimetre multiply by कितने टुकड़े चाहिए, आठ टुकड़े चाहिए। चलो हमने क्या किया, सबसे पहले ये बता दिया कि तीन सेंटीमीटर यानी सॉरी तीन मीटर यानी तीन सौ सेंटीमीटर होता है। अब यहाँ पर कंडीशन है कि हमें चालीस सेंटीमीटर वाले आठ टुकड़े चाहिए, तो अगर फोर्टी को मैं एट से मल्टीप्लाई कर दूँ तो एट फोर ज़ा थर्टी टू और ये जीरो, ये हो जाता है 320 सेंटीमीटर। हमारे पास कितना है? हमारे पास 300 सेंटीमीटर है, पर इसे कितना चाहिए? इसे चाहिए कुल मिलाकर 320 centimetre, 300 centimetre. We have 300 centimetre but he needed completely 320 centimetre to 8 piece. अगर 8 पीस 40 सेंटीमीटर के अगर 8 टुकड़े करना है तो हमें 320 सेंटीमीटर का रिबन होना, तो ही उसके परफेक्ट 8 टुकड़े हो पाएंगे। अगर नहीं होंगे तो क्या हो जाएगा कि 7 टुकड़े होंगे और यहां पर 20 का फर्क पड़ जाएगा। Okay, so ribbon is shorter, हम लिखेंगे यहां पर so ribbon is shorter, shorter by, अब कितने से शॉर्टर है तो 320 को से माइनस करेंगे 300 को, तो हमें आंसर मिल जाएगा यहाँ पर 20 सेंटीमीटर। सो हमारा जो आंसर है ये होगा 20 सेंटीमीटर का। हम इसे इस तरह से कर देंगे। I hope that आपको ये क्लियर हो चुका होगा, जो कि बहुत इजी है क्वेश्चन था, है ना बच्चों? बहुत सिंपल है। क्या किया भाई, हमें पता है 3 मीटर मतलब 300 सेंटीमीटर होते हैं, टुकड़े कितने चाहिए? 8 टुकड़े चाहिए, कितने के? 40 सेंटीमीटर के। इसका इसका मल्टीप्लाई कर दो तो पता चल जाएगा कि कितने की जरूरत है। इतना बड़ा टुकड़ा रहेगा मतलब इतना बड़ा रिबन रहेगा तो 8 टुकड़े हो पाएंगे, पर इतना बड़ा तो रिबन है नहीं, वो 20 सेंटीमीटर से छोटा हो रहा है, बस माइनस कर दिया, हो गया, सिंपल सा था। अब आइए करते हैं next question number fifth. And students, this is the last question, question number fifth. This is the last question of this exercise. So the question is, देखो it's a very easy question. If the number given in table is divisible by given divisor, देखो यहां पर जो ये टेबल्स है इसमें देखो नंबर दिए हुए तो नीचे वाले ये सारे नंबर है और ये जो साइड वाले ऊपर वाले जो हैं ये सारे के सारे डिविजर है। ओके, तो कहता है कि if the number given in the table, जो नंबर टेबल में दिए हुए हैं अगर ये नंबर इनसे डिवाइड होते हैं तो राइट कीजिएगा, नहीं होते तो क्रॉस कीजिएगा। ओके, समझ में आया? Put right in the box if it is not divisible by the divisor, put cross in the box. So जैसे 2 से 15 डिवाइड नहीं होता तो यहां पर क्रॉस कर दिया, क्योंकि ये क्या है, ऑड नंबर है, ऑड नंबर 2 के टेबल्स में नहीं आते। 2 के टेबल से 30 डिवाइड होगा क्योंकि इवन नंबर है और इसके यूनिट प्लेस में 0 है, तो ये होगा। 2 के टेबल से ये भी डिवाइड होगा, 2 के टेबल से 46 भी डिवाइड होगा क्योंकि 0 4 6 ये डिविजिबिलिटी 2 की। 5 के टेबल से 15 डिवाइड होगा, 5 के टेबल से 30 भी डिवाइड होगा, 5 के टेबल से ये दोनों डिवाइड नहीं होंगे। 10 के टेबल से 15 डिवाइड नहीं होगा, 30 डिवाइड होगा क्योंकि 0 आता है यूनिट प्लेस में, थर्टी फोर भी डिवाइड नहीं होगा और फोर्टी सिक्स भी डिवाइड नहीं होगा। टू के टेबल से फिफ्टी फाइव डिवाइड नहीं होगा क्योंकि ये ऑड नंबर है। सिक्सटी थ्री भी नहीं होगा because it is odd number. Seventy will be divided by two and eighty four will also will be divide by eight, uh, two. Okay, fifty five will divide by five because it has a five number in its unit place. Uh, 63 is does not divide by, uh, 53 does 63 doesn't divide by 5 because the divisibility of 5 is 0 and 5. Okay, we need 5 and 0 in a unit place. So here 0 in a unit place, so 70 is divided by 5. 84 will not divide by 5. Then divisibility of 10 is only 0 in the unit place. Okay, so 55 will not divide by 10. 63 is also doesn't divide by 10. 70 will be completely divided by 10 because it has a 0 in its unit place. 84 doesn't divide by 10. Okay, so देखो कितना सिंपल था ये, बस यही हमें करना था, कौन सा डिवाइड होगा, किससे डिवाइड होगा, किससे डिवाइड नहीं होगा। So students, I hope that ये प्रैक्टिस सेट, ये प्रॉब्लम सेट जो है ये आपको पूरी तरह से अच्छे से समझ में आ गया होगा बच्चों। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा है मुझे कमेंट बॉक्स पे लिखना मत भूलिएगा, ओके, ज़रूर बताइएगा। और साथ ही मैंने आपको अनाउंस किया है कि मेरा खुद का application student point academy launch हो चुका है, आपको फटाफट उसे डाउनलोड कर लेना है, जल्द ही उसमें हमारी स्टडी शुरू हो जाएगी। हम कोशिश करेंगे हम वहाँ पर लाइव आएंगे और आपको लाइव पढ़ाएंगे। तो इसके लिए आपको क्या करना है, फटाफट हमारा एप्लीकेशन डाउनलोड करके रख देना है। फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक कर लो और इस वीडियो को सभी अपने फ्रेंड्स तक शेयर जरूर कर देना। सो स्टूडेंट्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then, bye bye.